हेलो गाइस, कैसे हो आप सभी। मैं pardeep sharma स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो पीटीआई भर्ती परीक्षा, तो हाईकोर्ट ने सरकार और आयोग से मांगा है जवाब। तो 23 अगस्त की परीक्षा को अब हाई कोर्ट में दे दी गई है चुनौती। तो याचिकाकर्ता ने कहा कि नियमों को दरकिनार रखकर कराई गई थी परीक्षा। तो अब हाई कोर्ट ने सरकार और आयोग से इसके रिलेटेड जवाब मांगा है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 23 अगस्त को इसकी पीटीआई की भर्ती परीक्षा कराई गई थी। तो इसके लिए अब उच्च न्यायालय में चुनौती दे दी गई है कि याचिकाकर्ता ने कहा है कि नियमों को दरकिनार रखकर, यानी कि नियमों का पालन नहीं किया गया था और परीक्षा कराई गई थी। तो अब हाईकोर्ट ने सरकार और आयोग से मांगा है जवाब। तो चलिए देख लेते हैं एक बार न्यूज़, क्या न्यूज़ आई है पीटीआई भर्ती से रिलेटेड। तो अगर आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन इस चैनल के माध्यम से मिलती रहे। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हाई कोर्ट ने पीटीआई टीचर भर्ती पर नोटिस जारी किया है। तो पंजाब एवं हरियाणा हाई कोर्ट ने पीटीआई टीचर भर्ती के लिए 23 अगस्त को हुई परीक्षा रद्द कराने की मांग को लेकर प्रदेश सरकार और कर्मचारी चयन आयोग व शिक्षा आयोग को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। तो देख सकते हो यहाँ पर। तो इस मामले में कुरुक्षेत्र निवासी अंजलि रानी ने याचिका दायर कर आरोप लगाया है कि यह परीक्षा नियमों को दूर रखकर की गई है और परीक्षा में लगभग 20% से अधिक सवाल, अधिक सवाल आउट ऑफ सिलेबस थे। तो परीक्षा के लिए जो नियम तय किए गए थे उनकी पालना नहीं की गई है और परीक्षा में सेक्रेसी भी नहीं रखी गई है। यहाँ पर देख सकते हो खुद परीक्षा आयोजित करने वाले स्टाफ का एक, एक सदस्य हिसार में आंसर की के साथ पकड़ा गया था और पुलिस ने इस मामले में भी मामला दर्ज किया था। तो याचिका, याचिका ने परीक्षा को रद्द कर नए सिरे से परीक्षा करवाने की मांग की है और हाईकोर्ट ने भी अब पीटीआई टीचर भर्ती के लिए जो 23 अगस्त को परीक्षा हुई थी अब उसको रद्द करने की मांग को लेकर प्रदेश सरकार व कर्मचारी चयन आयोग व शिक्षा आयोग को नोटिस जारी कर दिया है। तो गाइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो पीटीआई भर्ती को दोबारा से कराने की मांग यहाँ पर की गई है। तो गाइज़ ये इन्फॉर्मेशन थी पीटीआई भर्ती से रिलेटेड। अगर आपको इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कर देना। धन्यवाद दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो।